आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, एक बहुत बड़ा मुद्दा डिस्कस करने आए हूँ आप लोगों के साथ। अभी क्या हुआ, मैंने कल एक क्वेश्चन पोस्ट करा हमारे यूट्यूब कम्युनिटी में। यहाँ पर जब मैंने ये क्वेश्चन को पोस्ट करा तो इसमें कुछ लोगों ने आंसर दिया, 59% लोगों ने एक तरफ आंसर दिया और 42% लोगों ने दूसरी तरफ आंसर दिया। इसका मतलब क्वेश्चन बड़ा टफ है क्योंकि एक तरफा आंसर नहीं आया। तो मुझे लगा इस मुद्दे पर वीडियो बनानी चाहिए। मुद्दा क्या है, आपके साथ ये हो सकता है, आपके किसी क्लाइंट के साथ हो सकता है, आपको इस तरह का नोटिस आ सकता है। अभी मैं एक नोटिस में डील कर रहा था तो मुझे ये केस समझ आया, तो मैंने सोचा इसका आंसर अपने सब्सक्राइबर से पूछता हूं। तो 59% लोगों ने कुछ और आंसर दिया, 37% ने कुछ और दिया, 4% कहते हैं हमें आंसर पता ही नहीं है। तो इसका मतलब या तो ये 41% लोग सही हैं या ये 59% लोग सही हैं। तो 41% लोग भी अगर गलत हैं तो बहुत बड़ी गलती है कि आप लोगों को GST के 5 सालों बाद भी कुछ चीजें अभी तक क्लियर नहीं है। तो इस केस को डिस्कस करते हैं। केस क्या था? केस सिंपल था कि मान लो मैं कपिल जैन हूं, मैंने 1,18,000 रुपए के गुड्स परचेज करे जिसमें कि 18,000 रुपए GST है, 1 लाख रुपए टैक्सेबल वैल्यू है। किससे परचेज करे? नटवर लाल से। ठीक है, नटवर लाल कौन है? ठीक है ना, नटवर लाल मेरा सप्लायर है जिससे मैंने ये गुड्स परचेज करे। गुड्स परचेज करे थे आज से 4 साल पहले 22 जनवरी 2018 को या 20 जनवरी 2018 को। लेकिन हुआ क्या, 8 फरवरी 2022 को नटवर लाल की मृत्यु हो गई मान लो, या आज से 6 महीने पहले नटवर लाल मर गया, कोरोना के अंदर वो चला गया। अब उसका कोई लीगल हेयर नहीं था, कोई कुछ नहीं था, ठीक है। उसने 6 महीने तक रिटर्न फाइल नहीं करी, और जब 6 महीने तक उसने रिटर्न फाइल नहीं करी तो डिपार्टमेंट ने क्या करा भाई, सेक्शन 29(2 का यूज करते हुए उसका GST रजिस्ट्रेशन बैक डेट से कैंसिल कर दिया। ऐसा सेक्शन 29 में GST ऑफिसर कर सकते हैं। उन्होंने उस सेक्शन को यूज करा और उनका रजिस्ट्रेशन बैक डेटेड कैंसिल कर दिया। ठीक है, अब हुआ क्या, ये जब रजिस्ट्रेशन 1 जुलाई 2017 से कैंसिल हो गया, अब क्वेश्चन ये आता है कि जो मैंने 20 जनवरी 2018 को परचेजेज करी थी, ठीक है, क्या उसका आईटीसी वैलिड है या नहीं वैलिड है? 59% लोग कहते हैं वैलिड है, 37% लोग कहते हैं वैलिड नहीं है, 4% कहते हैं अपने को कोई मतलब नहीं, ठीक है ना। तो अब इसकी हम जांच करते हैं कि हम ये किस बेसिस पर ये बात कह रहे हैं। तो भाई अगर मैं ये कहूं कि अगर मैंने कोई भी गुड्स या सर्विस ली, ठीक है, उसके लिए मुझे सेक्शन 16 की कंडीशन सेटिस्फाई करनी थी और सेक्शन 16 की मेरी सारी कंडीशन सेटिस्फाई है, मेरे सप्लायर ने टैक्स भी जमा कर दिया, सब कुछ जमा कर दिया। मुद्दा सिर्फ क्या है कि मेरी परचेज लेने के बाद रजिस्ट्रेशन को कैंसिल कर दिया गया है, वो भी बैक डेट से। तो अब इस चीज को समझना, ये जो नटवर लाल है, नटवर लाल हो गया अनरजिस्टर्ड पर्सन। कब से अनरजिस्टर्ड पर्सन हो गया? 1 जुलाई 2017 से। क्योंकि ये जो अनरजिस्टर्ड पर्सन बन गया किस वजह से? क्योंकि इसका रजिस्ट्रेशन बैक डेट से कैंसिल हुआ। अब एक व्यू तो डिपार्टमेंट का ये है, क्योंकि आपने नटवर लाल से परचेज करी और ये अनरजिस्टर्ड पर्सन बन गया, क्योंकि इसकी जितनी भी परचेज सेल थी वो वॉइड एब इनिशियो हो गई। मतलब कि जब से रजिस्ट्रेशन लिया हमने बैक डेट से कैंसिल करा, इसलिए परचेज सेल सब वॉइड एब इनिशियो हो गई। तो जब इसकी परचेज वॉइड एब इनिशियो हो गई, अनरजिस्टर्ड हो गया, ये आईटीसी नहीं ले सकता। और इसी आईटीसी से इसने अपनी आउटपुट लायबिलिटी को डिस्चार्ज कराया, तो इसने जो आउटपुट लायबिलिटी डिस्चार्ज करी वो भी पेड नहीं हुई। तो कपिल जैन जो आपने इससे आईटीसी लिया हुआ है ये इनवैलिड हो गया और आपको टैक्स जमा कराना पड़ेगा। मैंने कहा भाई मेरी गलती क्या है, मेरी गलती क्या है? जब मैंने नटवर लाल से परचेज करा सब कुछ ठीक था, ठीक है ना, सारी कंडीशन सेटिस्फाई थी, टैक्स पेड करा था। अब तुमने उसका बैक डेट रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर दिया, तो या तो आपको बैक डेट करना ही नहीं चाहिए था। आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ कि ये जो बैक डेट रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो रहा है, क्या ये प्रोविजन चेंज होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? और अगर ये प्रोविजन नहीं चेंज हुआ तो आपको क्लियर करना चाहिए कि अगर किसी व्यक्ति का रजिस्ट्रेशन बैक डेट कैंसिल होगा तो उसकी इंप्लीमेंटेशन क्या होगी। भाई अगर आप बैक डेट नटवर लाल का रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर रहे हो तो नटवर लाल से ये बोलो कि भाई हम तुम्हारा सारा आईटीसी वॉइड करते हैं, खराब करते हैं, लेकिन ये जो सप्लायर आपने सप्लाई करी है, जो भी आपने सप्लाई करी है, इस पर टैक्स दो, लेकिन आप रिसिपिएंट को परेशान मत करो। क्योंकि अगर आप रिसिपिएंट को परेशान करोगे तो इस लॉ की जो सही अंतरात्मा है उसे आप ठेस पहुंचा रहे हो। क्योंकि यहां पर मैंने जो कोविड वाला लिया इसमें रिसिपिएंट की क्या गलती है और सप्लायर की भी क्या गलती है, ठीक है ना। तो यहां पर इस बात को समझना है कि हमारे को अगर ऐसा कोई केस आ जाता है, ठीक है, तो इस केस में मेरा अपना पर्सनल व्यू है कि भाई हम इसका आईटीसी ले लेंगे। सर फिर बैक डेट कैंसिलेशन करने का फायदा क्या हुआ? भाई अगर उसने बैक डेट कैंसिल करा है ना तो उसका जो नुकसान है वो सिर्फ सप्लायर भुगतेगा, उसका रिसिपिएंट वो नुकसान नहीं भुगतेगा।
क्योंकि सप्लायर के साथ कभी भी हादसा हो सकता है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि जो भी हादसा सप्लायर के साथ होगा वो रिसिपिएंट भुगतेगा। तो ये वाला जो केस है इसमें जितने लोगों ने जवाब दिया 37% ने आईटीसी नॉट वैलिड, मेरे हिसाब से वो जवाब सही नहीं है। ठीक है, अगर आप लॉ के हिसाब से चलोगे तो आपको लगेगा कि भाई जब ये रजिस्ट्रेशन बैकडेट कैंसिल हो गया तो ये व्यक्ति अनरजिस्टर्ड पर्सन बन गया और इसके द्वारा जो इनवॉइसेज इशू किए गए, ठीक है, वो सारे बेकार हो गए, क्योंकि इसकी इसका आईटीसी भी बेकार हो गया, इसके द्वारा इनवॉइस जो जारी किए गए हैं वो भी बेकार हो गए। लेकिन लॉ में ना ऐसी कोई क्लियर ऐसा लिखा नहीं गया, तो जब तक ये लॉ में लिखा नहीं जाता, कोई क्लैरिफिकेशन नहीं आती, तो मैं अपने आईटीसी को वैलिड मानूंगा, बशर्ते बशर्ते मेरा सारी सेक्शन 16 की कंडीशन सेटिस्फाई हो। अब आप कहोगे सर सो सेक्शन 16 2C की जो कंडीशन है टैक्स हैज बीन पेड, वो कहां सेटिस्फाई हुई? क्योंकि जब ये सप्लायर बैकडेटेड कैंसिल हो गया तो इसका आईटीसी तो खराब हो गया ना, तो जब इसका आईटीसी खराब हो गया तो इसने जो टैक्स पे करा उस आईटीसी को यूज करे तो, तो ये कंडीशन सेटिस्फाई हुई नहीं। भाई मैं आज की डेट में नहीं देखूंगा, लेकिन जिस टाइम पर मैंने इससे परचेज करी थी, ठीक है ना, तब ये व्यक्ति का आईटीसी वैलिड था और उस टाइम पर उसका आईटीसी वैलिड था, उसने उसकी टैक्स की पेमेंट करी, तो मैं मानूंगा कि सेक्शन 16 2C की सारी कंडीशन सेटिस्फाई है। अगर आप ये सारी चीजें समझना चाहते हैं, पूरा GST लॉ पढ़ना चाहते हैं, तो हमने क्या करा है, दिल्ली के अंदर बैच शुरू करा है GST का। भाई बार बार हम इस बैच को शुरू करते हैं, बार बार दिल्ली में लॉकडाउन लग जाता है, ठीक है, लेकिन अब ऐसी उम्मीद है कि दिल्ली में लॉकडाउन ना लगे, तो हम इसे बैच को दोबारा शुरू कर रहे हैं। तो अगर दिल्ली एनसीआर का जो भी बच्चा है वो इस बैच में ज्वाइन कर सकता है। जो व्यक्ति बाहर से है उसे टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं, इस बैच की रिकॉर्डिंग करेंगे और रिकॉर्डिंग कर कर सारे लोगों को जो भी पूरे इंडिया में हमारी पेन ड्राइव यूज कर रहे हैं, जिन्होंने पेन ड्राइव रिन्यू करा रखी है, एक्टिव पेन ड्राइव है, सबको उसकी रिकॉर्डिंग भेजेंगे। और इस महीने ना हमारे GST में सेमिनार है, सेशन है। पहला सेशन है गूगल शीट पर। गूगल शीट क्या होती है, कैसे यूज होता है, हम अपने ऑफिस में करते हैं। तो हमारी जो एक्सपर्ट है शिखा सैनी जी, इस गूगल शीट पर सेशन करेगी। इससे पहले हमने एडवांस एक्सेल पे सेशन करा था, तो इस गूगल शीट के सेशन को जरूर ज्वाइन करें, ठीक है। बहुत ही नॉमिनल फीस है, ठीक है, आप ज्वाइन कर सकते हो। और हाँ जी, एक हम सेशन कर रहे हैं GSTR 9 9C पर 20 फरवरी को 4 से 7 बजे, ठीक है। तो ये हमारा सेशन रहेगा GSTR 9 9C पर, इसकी लास्ट डेट 28 फरवरी है। तो अगर आपको इस सेशन में रजिस्ट्रेशन लेना है तो आप इसमें ले लीजिएगा। इसके बाद हम 27 फरवरी को सेशन करेंगे इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट पर, ठीक है। कई लोगों को बड़ी कंफ्यूजन है डीम्ड एक्सपोर्ट को लेकर, जीरो रेटेड एक्सपोर्ट को लेकर, मर्चेंट एक्सपोर्ट को लेकर कि इसमें कैसे रिफंड होता है, क्या सारी चीजें हैं। तो हम सीए फाइनल का जो चैप्टर नंबर 14 है, ठीक है, वो पूरा डिस्कस करेंगे। तो अगर कोई सीए फाइनल वाला व्यक्ति है तो वो भी इस क्लास को ज्वाइन कर सकता है, इस चैप्टर का रिवीजन उसका हो जाएगा। और मैगजीन आप सब लोगों को मिल गई होगी, सॉफ्ट कॉपी, ठीक है ना, इंग्लिश की कॉपी मिल गई होगी, हिंदी की आजकल में आ जाएगी। और हार्ड कॉपी इंग्लिश की हमारी डिस्पैच हो चुकी है, बहुत जल्द आपको मिल जाएगी। अगर आपको ये सैंपल कॉपी चाहिए तो आप इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं, आपको सैंपल कॉपी मिल जाएगी। और एक ना हाई कोर्ट की जजमेंट है जिसमें लिखा हुआ है कि भाई अगर आपका रजिस्ट्रेशन बैक डेट कैंसिल हो गया है, ठीक है ना, अगर आपका रजिस्ट्रेशन सप्लायर का कैंसिल हो गया है तो रिसिपिएंट पे इंपैक्ट नहीं आएगा, रिसिपिएंट से आप नहीं लोगे। अगर आपको उस जजमेंट की कॉपी चाहिए तो इस नंबर पर व्हाट्सअप कर देना, वो जजमेंट की कॉपी भी हम आपको दे देंगे। वीडियो में कमेंट बॉक्स में आप कमेंट डालकर हमें बताएंगे वीडियो आपको कैसी लगी, आप कौन-कौन सा सेशन ज्वाइन करना चाहते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल आपने सब्सक्राइब कर ही दिया है, अपने दोस्तों से, अपने मित्रों से, अपने अड़ोसी पड़ोसी से, जो भी GST में वर्क करते हैं सबसे इस चैनल को सब्सक्राइब कराइए, जिससे उन्हें भी नॉलेज मिलती रहे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ। Thank you for watching.